हेलो एवरिवन, वेलकम टो स्टडियो निकली, आज की वीडियो में हम भिन का जोर, घटाओ, गुना और भाग कैसे करते हैं, वो हम सीखेंगे, तो देखिए यहाँ पर कोशन दिया है, 9 by 3 plus 2 by 9 minus 1 by 18 into 3 by 2 divide 3 by 4, ठीक है, इस कोशन का अंसर हमें पाइंट करना है, यहाँ पर द कोशन को कैसे सौल करते हैं, आज की वीडियो में सीखेंगे, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी, तो आप इस वीडियो को अंतक देखिएगा, अगर आपको अच्छे से समझ में आ जाए, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब क देखिए ऐसे question को आपको solve करने के लिए board mass का rule पता होना चाहिए board mass का rule क्या होता है मैंने उस पर वीडियो बना दिया है अगर आपने नहीं देखा है उसका link आई बटन में है वहाँ से जाके आप सीख सकते हैं कि board mass rule क्या होता है बहुत ही important है तो देखिए आपको हम इस वीडियो में बताती हूँ देखिए B for होता है bracket ठीक है O for होता है off D for होता है divide board mass M for होता है multiplication A for addition S for subtraction ठीक है आपको समझ में आ गया कि B से bracket हुआ O for off मतलब होता है का D for होता है divide मतलब भाग करना M for multiplication means गुना करना A for होता है addition means जोडना S for होता है subtraction means घटाना ठीक है I hope आपको समझ में आ गया होगा कि board mass का full from क्या होता है ठीक है तो इसका use हम इस question में कैसे करेंगी वो देखिए यहाँ पर पहले जब भी ऐसा question दिया होगा जहाँ जोड भी होगा घटाना भी होगा गुना भी करना होगा और भाग भी करना होगा तो हम क्या करेंगे board mass के rule के हिसाब से सबसे पहले क्या आता है D आता है means क्या हुआ divide तो पहले हम divide वाले section को solve करेंगे ठीक है मैंने आपको क्या बताया board mass के rule के हिसाब से सबसे पहले क्या आता है D आता है इसका मतलब क्या हुआ divide करना है हमें तो पहले हम भाग वाले section को solve करेंगे फिर उसके बाद multiplication करेंगे गुना करेंगे फिर addition करेंगे फिर घटाएंगे ठीक है into three by two यहां देखिए यह भिन की form में है ठीक है तो मैंने पढ़ा दिया है कि भिन का भाग कैसे करते हैं अगर आपने नहीं देखा है प्ले लिस्ट का लिंक मैं आई बटन में दे दूंगी वहाँ पे जोर घटाओ गुना भाग भिन का कैसे करते हैं मैंने बहुत ही अच्छे से बताया है तो आप आँस जाके देख सकते हैं जब भी हमें भिन का भाग करना होता है आगे वाला जो fraction होता है भीन होता है वो उलट जाता है ठीक है और जो भाग का sign है वो गुना की sign मे आ गया है अब हमें क्या करना है डी की बत क्या आता है म मतलब क्या होता है मल्टिप्लिकेशन अब हम इन सारे का गुना करेंगे तो पहले हम इसे नोट करते हैं यहाँ पर 9 by 3 3 plus 2 by 9 minus 1 by 18 इसे हम इसे हम कैंसल करेंगे 1 by 18 नहीं होगा इसे हम पहले कैंसल करेंगे क्योंकि यह देखिए गुना के फॉर्म में है तो पहले हम कैंसल कर सकते हैं यहां पर देखिए 2 है और यहां पर 4 है इसे हम क्रॉस में कैंसल कर सकते हैं नहीं तो ऊपर नीचे कैंसल करेंग यहां पर 3 है और यहां पर 3 है यह cancel हो गया दो के पहारा में 18 आता है नौ बार में 9 ठीक है यहां पर एक बचा यहां पर एक बचा यहां पर पुरा cancel हो गया तो क्या हुआ एक बचा यहां पर देखिए तो solve कर लिए है तो यहां पर क्या हुआ 1 by 9 बचा एक बटा 9 ठीक है आयो है उसके बाद हम 3 और 9 का LCM निकालेंगे यहां पर देखी हम लिखेंगे 3 और 9 3 और 9 का LCM निकालेंगे 3 एकम 3 3 ती आई 9 इसे हम गुना करेंगे 3 गुना 3 9 होता है तो LCM कितना निकला? 9 निकला चीख है उसके बाद हम गया करेंगे is equal to करके बटा में 9 लिखेंगे अब हमें देखना है कि 3 की पहारा में 9 कितने बार में आता है 3 की पहारा में 9 तीन बार में आता है उसके बाद जो 3 आया है उसे हम अंच में गुना करेंगे निकला करेंगे 27 प्लस उसके बाद यहां देखिए 9 के पहारा में 9 एक बार में आता है जो एक आया है उसे हम उपर अंच में गुना कर देंगे दो माइनस एक चीक है अब हमें एडिशन करना है मिन्स जोड़ना है चीक है यहाँ पर देखी 27 प्लस दो 29 हुआ तो हम यहाँ पर लिखेंगे 29 माइनस एक बटा नो चीक है इस इकॉल टु क्या हुआ 28 प्लस बटा नो यही हमारा एंसर हो गया आयूब आपको समझ में आगया होगा कि ऐसे कॉशन को हम कैसे सॉल्ब करते हैं वीडियो हेल्प लगी तो लाइक करें चैनल पढ़ना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन दबाएं थैंक यू